सुप्रभात सभी छात्र, शिक्षक और हमारे सभी स्कूल के सदस्य। हम सभी जानते हैं कि आज 2 अक्टूबर महात्मा गांधी और लाल बहादुर शास्त्री जयंती है। तो आइए जानते हैं महात्मा गांधी और लाल बहादुर शास्त्री के बारे में। 2 अक्टूबर भारतीयों के लिए बहुत ही खास महत्व रखता है। यह भारत की दो अत्यंत महत्वपूर्ण हस्तियों का जन्मदिन है, जिन्होंने आधुनिक भारतीय इतिहास और राजनीति की दिशा बदल दी। अब तक आपने इन आदमियों के नाम का अंदाजा लगा ही लिया होगा, महात्मा गांधी और लाल बहादुर शास्त्री। महात्मा गांधी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था। मोहनदास करमचंद गांधी को भारत के लिए उनके अपार बलिदान के लिए राष्ट्रपिता के रूप में सम्मानित किया जाता है। उन्होंने न केवल भारत को स्वतंत्रता की ओर अग्रसर किया, बल्कि वे दुनिया भर में कई स्वतंत्रता संग्रामों और अधिकार आंदोलनों के लिए प्रेरक व्यक्ति भी बने। लोकप्रिय रूप से बापू कहे जाने वाले गांधी ने भारत में अहिंसा के सिद्धांत की शुरुआत की। उनके अनुसार अंग्रेजों के साथ अहिंसक आंदोलन और असहयोग के संयोजन के माध्यम से स्वतंत्रता प्राप्त की जानी थी। उनका श्रेय इस तथ्य में निहित है कि वे जनता को स्वतंत्रता संग्राम में लाने में सक्षम थे। उनके नेतृत्व में ऐतिहासिक असहयोग आंदोलन, दांडी मार्च और भारत छोड़ो आंदोलन सभी शुरू हुए। जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर, गुजरात में पोरबंदर। पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी। हत्या 30 जनवरी 1948, नई दिल्ली। बापू के नाम से प्रसिद्ध लाल बहादुर शास्त्री का जन्म 2 अक्टूबर 1904 को उत्तर प्रदेश राज्य में हुआ था। उन्हें शास्त्री की उपाधि से सम्मानित किया गया था, जिसे अंग्रेजी में विद्वान कहा जाता है। केवल 16 वर्ष की आयु में उन्होंने गांधी के आह्वान पर असहयोग आंदोलन में शामिल होने के लिए अपनी पढ़ाई छोड़ दी। बाद में उन्होंने गांधी द्वारा उद्घाटन किए गए उच्च शिक्षा के राष्ट्रीय संस्थान काशी विद्यापीठ से प्रथम श्रेणी की डिग्री प्राप्त की। वो सबसे सक्रिय भारतीय स्वतंत्रता सेनानियों में से एक थे जिन्होंने महात्मा गांधी के नेतृत्व में भारत छोड़ो आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन और अन्य सत्याग्रह जैसे विभिन्न आंदोलनों में भाग लिया। लाल बहादुर शास्त्री को उनके जीवनकाल में काफी समय तक अंग्रेजों ने जेल में रखा था। स्वतंत्रता प्राप्त करने के बाद वो पहले गृह मंत्री बने और बाद में वर्ष 1964 में भारत के प्रधानमंत्री बने।
जन्म 2 अक्टूबर 1904, मुगलसराय। मृत्यु 11 जनवरी 1966, ताशकंद, उज्बेकिस्तान। पार्टी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। प्रसिद्ध रूप से जाना जाता है मैन ऑफ पीस। धन्यवाद।